मतलब मैं यह सोच रहा था मुझे बहुत दया आ रही थी वह जो आफिसर जिसको इन्होंने भेजा था क्राइम ब्रांच के एक आफिसर को एक युवा जब पुलीस जॉइन करता है तो एक बड़े आइडिलिजम के साथ जॉइन करता है कि मैं देश की लिए काम करूंगा समाज की रक्षा करूंगा अपराधियों को पकडूंगा क्राइम कम करूंगा महिलाओं की सुरक्षा करूंगा वो कभी यह नहीं सोचता कि मेर ओफिसर् में क्राइम ब्रांच के पांच गंटे तक मेरे घर के सामने उनसे नौटंकि करवाई इन लोगों ने पांच गंटे तक उन्हों ने अटीशी के गर के सामने हैं जाए इसलिए थोड़ी पुलिस में जाइन किया था उन लोगों ने उनको भी बड़ा मैंने देखा जासमीन उनसे पूछ रहा है तो वो विचारा कोई जवाब नहीं दे पा रहा है नहीं नहीं मीडिया के सामने नहीं प्राइवेट में आ जाओ बंद कमरे मे आजाओं वहाँ बात कर लेते हैं तो उसको भी कितना उसके अंदर कितना बुरा लग रहा होगा उसको कि मैं मेरा दिल्ली पुलिस की एक तरह से कल बेज़ती कर दी नोगों ने उनके जो राजनेतिक पॉलिटिकल मास्टर्स हैं उन लोगों ने पूरी दिल्ली पुलिस की बेज़ती कर दी वो ये पूछ रहे हैं कि किन लोगों ने आम आदमी पार्टी के MLS को खरीदने के लिए किन लोगों ने अप्रोच किया ये किसी से छुपा है सारी दुनिया जानती है इस देश में एक ही पार्टी है जो सब को खरीद रही है जिन्नोंने गोवा में सरकार तोड़के बनाई उन्हों नहीं किया हमारा भी जिन्होंने महराष्ट्र में एंसीपी तोड़ी उन्होंने हमारे MLS को जिन्होंने महराष्ट्र में शिवसे ना तोड़ी करनाटक में सरकार गिराई राजस्थान में सरकार गिराने की कोशिश की ये जो पूरे देश के की में है अच्छे काम करने चाहिए है देश के लिए काम करने चाहिए समाज के लिए JSA हम कर रहे हैं इसे तो देश का इसे तो देश सुक्शान्ती होगी होगी लोग की तरक्य होगी किन इस ये not जो मुख्यमंतरी को सिटिंग सीम को उन्होंने अरेस्ट करके गलत तरीके से अरेस्ट किया आप जैसे ईडी का इस्तेमाल करके ऐसे तो यो कोई भी सbersकूर गिरा धेंगे महराष्टर में सरकार गिनोंने अब जारकंड के अंदर पूरी कोशिश तो इनकी सरकार गिराने की थी वो सरकार गिरा नहीं पाई, उन्होंने 48 घंटे तक इंतजार किया कि जारकन मुक्ती मोर्चा के लोग तूट जाएंगे, यह तो अच्छा है कि कोई नहीं तूटा भी तक, तो यह जो चल रहा है देश के अंदर, डिक्टेटर्शिप चल रही है, इडी का इस्तेमाल करके चारों तरफ सरकारों को गिराया जा रहा है, गलत तरीके से जनतंत्र खत्म किया जा रहा है,